question 3 explain the theory of plate tectonics or what are tectonic movements explain the theory of plate tectonics तो plate tectonics की theory क्या है कि जो crust है earth का यानि कि जो upper part है earth का ये साथ छोटी या फिर बड़ी plates से वना है plates मतलब earth का एक flat part तो plate tectonics की theory ये कहती है कि earth का crust जो है यानि कि earth का upper part जो है वो साथ छोटी और बड़ी plate से बना है plate का यहाँ पर मतलब है earth का एक flat हिस्सा ये जो plates है earth की यानि कि ये जो land के टुकड़े हैं ये जब move करते हैं तो इनसे stress build up होता है यानि कि आसपास की plates पर दबाफ पड़ता है और इसके वज़े से जो ऊपर के rocks है उपर का जो surface पे जो है उस पर faulting होती है folding होती है और volcanic activity होती है उसके पाद ये plate movements जो है ये तीन तरह की होती है सबसे पहली है जब दो plates एक दूसरी की तरह आती है ये बनाती है convergent boundary convergent boundary मतलब जुडने वाली boundary next जब plates एक दूसरे से दूर जाती है when they move away from each other तब वो divergent boundary बनाती है divergent यानि की अलग होने वाली last जब plates एक दूसरे से last जब plates जो है वो एक दूसरे के side से निकल जाती है यानि कि they move horizontally past तब वो transform boundary बनाती है question 4 distinguish among divergent, convergent and transform boundaries mainly 3 तरह की tectonic plate movements होती है सबसे पहली है convergent movement convergent movement तब होती है जब दो plates एक दूसरे की तरफ बढ़ती है और एक convergent boundary बनाती है जब दो plates साथ में आती है तो दो चीजे हो सकती है या तो वो साथ में टकराएंगी और तोट जाएंगी they will collide and crumble या फिर एक plate जो है वो दूसरी plate के नीचे चली जाएगी इस image में आप देख सकते हैं कि ये plate जो है इस plate के नीचे चली गई है और इन्होंने convergent boundary बनाई है second type of movement है divergent movement जब दो plates एक दूसरे से अलग हो जाती है दूर जाती है तो वो divergent boundary बनाती है जब इस तरह की movement होती है तब या तो एक नया crust बनता है या फिर sea floor जो है वो expand हो जाता है spread हो जाता है last जो third type की movement है वो है transform movement transform movement तब होती है जब दो plates एक दूसरे के side से गुजर जाती है तब वो transform boundary बना इसका मतलब यह है कि कोई जो नए features है वो दो plates की जुड़ने से या फिर अलग होने से नहीं बनते बहुत जादा major change नहीं आता है जहां पर transform movement होती है वहांके features बस थोड़े से बदल जाते हैं कोई major change नहीं आता तो वेन two plates slide past each other यानि कि जब दो plates जो है वो आसपा से गुजरती हैं तो एक tear fault बनता है यानि कि एक fracture बनता है question 5 how do the Himalayas play a vital role in the economic and cultural development of India तो सबसे पहले Himalayas जो है उन्होंने बहुत ही important role play किया है as the controller of Indian climate यानि कि Himalayas के उन्हे से India के climate पर काफी फरक पड़ता है it is the facilitator of monsoon rain यानि कि Himalayas की वज़े से बारिश होती है बहुत सारी क्योंकि जहां पर mountains होते हैं वहां पर बादल खटे होते हैं और उससे बारिश होती है उसके बाद जो north of Asia से बहुत ही ठंडी हवाय आती है वो उनको इंडिया में आने से रोपते हैं जो mountains है पुराने समय में जो foreign invaders थे बाहर से जो इंडिया में घुसने लोग आये थे जो घुस बैठिया थे उनको अंदर आने से पहाड़ों ने रोका है उसके बाद पहले जो travelers आया करते थे आखिर में जो ancient travelers इंडिया आया करते थे वो mountain में passes के थुरू आते थे आप passes क्या होते हैं पासेज एक ऐसी जगह होती है जहां पर area जो होता है पासेज जो होते हैं वो mountain में एक natural area होता है जो की low होता है और जहां से आप आसानी से travel कर सकते हैं इनी सारी routes की वेज़े से इंडिया में पुराने समय में ideas और चीज़ें exchange होती थी question 6 describe the main features of the aravali ranges firstly aravali जो है वो सबसे पुराने rock structures में से एक है उसकी age कुछ 670 million years है एक समय पर वो काफी उचा होता था और एक पुराना fall mountain था लेकिन अब वो काफी टूट चुका है तो इसलिए वो एक low hill range बन चुका है aravali range जो है वो western India के central part में है और उसकी western side जो है वो एक desert है यहां पर आप aravali range देख सकते हैं और यह हमारा desert वाला area है lastly वो south west direction से north east में जाते हैं गुजराद से दिल्ली की और